तो उत्तर प्रदेश में निषाद पार्टी गठबंधन से अलग हो गई है। निषाद पार्टी का पूर्वांचल की कुछ खास सीटों पर खासा असर देखने को मिलता है। समाजवादी पार्टी का कहना है कि निषाद पार्टी के जाने से उन्हें कोई खास नुकसान नहीं होने वाला है।
देखिए, इस आप ये नहीं कह सकते कि दरकने लगा। ये गठबंधन की जो लड़ाई है वो कमजोर, पिछड़े, दलित, वंचित, मुसलमान और जिनका हक भारतीय जनता पार्टी छीनना चाहती है, जिनका आरक्षण खत्म करने की साजिश कर रही, ये सामंती सोच वाली सरकार जिनके जिनका उत्पीड़न कर रही, उनकी लड़ाई ये गठबंधन लड़ रहा है। और ये गठबंधन उस हक के लिए लड़ रहा है जो मनुवादी व्यवस्था आरएसएस वो हक छीनना चाहती है, जो बाबा साहब ने हक दिया। ये आरक्षण छीनने की कोशिश कर रहे हैं। ये चाहते हैं कि गरीब, कमजोर, पिछड़े, दलित के
बिल्कुल नहीं, ये तो आप मुद्दे उठाते रहते हैं, लेकिन मेरा सवाल ये है कि गठबंधन कमजोर होगा निषाद पार्टी के जाने से?
देखिए, हम एक चीज कह रहे हैं, इस गठबंधन की असली ताकत जनता है और जनता जान रही है कि भारतीय जनता पार्टी को कौन हरा सकता है। तो मुझको लगता है कि जनता गठबंधन के साथ खड़ी है।
तो भले ही प्रवीण निषाद ने पाला बदल दिया, लेकिन समाजवादी पार्टी को उम्मीद है कि बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा और गठबंधन पूरी ताकत के साथ चुनाव में लड़ेगा। वीडियो जर्नलिस्ट समिति के साथ anil yadav, न्यूज़ नेशन, लखनऊ।